नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSSC and UKPSC cracker में। तो institute of banking personnel selection में जो आपका recruitment निकला है आपका क्लर्क का, तो इसमें आपकी जितनी वैकेंसी है, टोटल वैकेंसी की अगर हम बात करें तो चार हज़ार पैंतालीस वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, जिसमें कि उत्तराखंड में भी जो है काफ़ी वैकेंसी इस बार देखने को मिलेगी। जितने भी प्राइवेट सेक्टर के जो बैंक्स होते हैं तो उनमें जो है ये recruitment निकाला जाता है, जो कि institute of banking personnel selection द्वारा निकाला जाता है। तो इसमें हम पूरा डिटेल पर बात करेंगे, क्वालिफिकेशन क्या है, एज लिमिट किस तरीके से है, फॉर्म किस तरीके से आपको फिलअप करना होगा, ठीक है। तो पूरा डिटेल पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं जो इसमें आपका कौन-कौन से बैंकों में ये वैकेंसियाँ आपको देखने को मिलेगी, वो आप देख लीजिए। Bank of Baroda, central bank हो गया, Canara bank, Indian Ocean bank, UCO bank, bank of India, Punjab national bank और यूनियन बैंक, ठीक है। तो इंडियन बैंक और bank of Maharashtra, Punjab and Sind bank, तो जितने भी प्राइवेट सेक्टर के बैंक रहते हैं सभी में जो है आपकी ये वैकेंसियाँ रहती हैं। और यहाँ पे आप देखें फॉर्म भरने की जो आखिरी तारीख रहेगी वो आपकी 21 जुलाई तक रहेगी। तो इसमें सभी चीज़ें बहुत जल्दी जल्दी होती हैं, तो आप लोग जल्द से जल्द इस फॉर्म को फिलअप करिएगा, क्योंकि इसमें जो है आपका एग्जामिनेशन अगस्त में हो जाएगा, प्री एग्ज़ाम ट्रेनिंग जो है आपकी अगस्त में रहेगी। इसके बाद आपका जो कॉल लेटर है एग्जामिनेशन प्रीलिम्स का, वो भी आपका अगस्त में ही करा दिया जाएगा। प्रीलिम्स आपका होता है, ठीक है, तो प्रीलिम्स आपका अगस्त और सितंबर के बीच में हो जाएगा, उसका रिजल्ट आपको सितंबर अक्टूबर के बीच में आ जाएगा। उसके बाद मेंस इसमें कराया जाता है, मेंस आपका अक्टूबर में हो जाएगा और फाइनल अलॉटमेंट आपको अप्रैल 2024 में देखने को मिलेगा। मतलब काफ़ी जल्दी ये प्रोसेस रहती है, तो इसमें आपको फाइनल जो आपका ज्वाइनिंग रहेगी वो अप्रैल तक आपको 2024 तक देखने को मिलेगी। तो इसमें ये प्रोसीजर रहता है। तो इसमें जितने भी बैंकिंग सेक्टर के जो आपके प्राइवेट सेक्टर के बैंक रहते हैं उनमें ये recruitment निकाला जाता है। जो इसका Eligibility कंडीशंस है उस पर हम बात करते हैं, तो इसमें आपका ग्रेजुएट कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो सभी ग्रेजुएट कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं, B A, B com, B C A, B tech, B B A, ठीक है। तो जितने भी आपका बैचलर डिग्री रहती है सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपके पास क्या होना चाहिए, कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए या फिर सर्टिफिकेट होना चाहिए, या फिर, फिर आपके हाई स्कूल में जो कंप्यूटर है एज ए सब्जेक्ट था तो वो कैंडिडेट्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं, अगर आप फॉर्म भरेंगे तो आपको पूरी प्रोसीजर देखने को मिलेगा। तो कंप्यूटर का डिप्लोमा चल जाएगा, सर्टिफिकेट चल जाएगा, जैसे सीसीसी सर्टिफिकेट होगा वो भी चल जाएगा, मतलब एक सर्टिफिकेट आपके पास ऑथराइज्ड होना चाहिए। या फिर आपके हाई स्कूल में कंप्यूटर एज ए सब्जेक्ट था, आईटी सब्जेक्ट होता है, इन्फॉर्मेंट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी करके, तो वो अगर है तो वो भी कैंडिडेट्स इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। तो अब बात कर लेते हैं इसमें आपका क्या-क्या प्रोसीजर रहेगा। तो इसमें आपका ऑल इंडिया ये वैकेंसी रहेगी, हर एक स्टेट में आपको ये वैकेंसी देखने को मिलेगी।
एज लिमिट देखिए, एज लिमिट आपकी जो रहेगी वो एक जुलाई 2023 से काउंट होगी। मिनिमम 20 साल आपकी एज होनी चाहिए, मैक्सिमम 28 साल तक एज होनी चाहिए। एस सी एस टी के लिए पाँच साल का जो है इसमें छूट मिलेगी, तो उनको पाँच साल की छूट मिलेगी और ओ बी सी को जो है तीन साल की छूट मिलेगी, ठीक है। तो एज जो जनरल वालों की रहेगी वो 20 से लेके 28 साल तक एज लिमिट रहेगी। इसके बाद जो है आप लोग क्राइटेरिया देख सकते हैं किस तरीके से इसमें आपको छूट मिलेगी। आरक्षण आप देखें तो ये आपका पूरा प्रोसीजर रहने वाला है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे फॉर्म की जो फीस रहने वाली वो भी आप लोग देख सकते हैं, जिसमें कि एक सौ पिचासी रुपये आपका S C S T physical handicap और एक्स आर्मी ऑफिसर के लिए रहेगी और जनरल वालों के लिए आठ सौ, साढ़े आठ सौ के करीब आपकी जो है फॉर्म फीस रहेगी, ठीक है। तो ये आपका रहने वाला है। इसके बाद एग्जामिनेशन स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, जिसमें कि प्रीलिम्स होगा, प्रारंभिक परीक्षा जो कि एम सी क्यू बेस्ड रहेगी, ठीक है। तो इसमें आपका ये आपका हिंदी इंग्लिश में आप लोग देख सकते हैं, ये सिर्फ आपका इंग्लिश में ही रहेगा। तो इसमें आपका प्रीलिम्स जो रहेगा आपका प्रारंभिक परीक्षा 100 एम सी क्यू होंगे, 100 नंबर के 60 मिनट का आपको टाइम मिलेगा, जिसमें कि न्यूमेरिकल एबिलिटी, रीजनिंग और इंग्लिश लैंग्वेज से आपके क्वेश्चन बनेंगे। इसके बाद जब आप इसको क्लियर कर लेंगे तो कट ऑफ रिलीज़ की जाएगी और मेंस एग्ज़ाम रहेगा। तो मेंस किस तरीके से रहने वाला है, तो उसमें आपको जो है नंबर ऑफ़ क्वेश्चन आप देख सकते हैं 50 रहेंगे, 50 मार्क्स के 35 मिनट का इसमें समय मिलेगा। जनरल इंग्लिश, ये आपका फाइनेंशियल अवेयरनेस से, रीजनिंग से, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड से जो है क्वेश्चन बनेंगे। नंबर ऑफ़ क्वेश्चन 190 रहेंगे, 200 मार्क्स का जो है आपको ये रहेगा, ठीक है। तो इसमें आपको 160 मिनट जो है मिलेंगे, तो ये भी आपका एमसीक्यू बेस्ड रहेगा। तो हिंदी इंग्लिश दोनों में जो है आपको ये क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा। और इसके बाद अगर हम बात करें कि कैसे आपका जो है इसमें नेक्स्ट प्रोसेस रहेगा, तो एग्जामिनेशन सेंटर्स आपके ऑल इंडिया रहेंगे। तो ये आपके एग्जामिनेशन सेंटर आप लोग देख सकते हैं। अगर आप उत्तराखंड से हैं तो हल्द्वानी, देहरादून और रुड़की में आपको एग्ज़ाम सेंटर देखने को मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं कितनी वैकेंसी जो है कौन-कौन से स्टेट में रहने वाली है। तो अंडमान निकोबार में जो है आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। इसके बाद आपका आंध्र प्रदेश में जो है आपकी वैकेंसी रहेगी, ग्यारह पोस्ट है। अरुणाचल प्रदेश में जो टोटल वैकेंसी है वो आप देख सकते हैं। असम में वैकेंसी है। बिहार में जो आपकी टोटल वैकेंसी की अगर हम बात करें 210 पोस्टें आपकी रहेंगी। छत्तीसगढ़ में छः पोस्टें हैं और चंडीगढ़ में जो है 84 पोस्टें हैं। इसके बाद दिल्ली की अगर हम बात करें तो दिल्ली में भी काफ़ी अच्छी पोस्टें रहेंगी, तो दिल्ली के लिए भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। 234 पोस्टें आपको दिखेंगी, तो आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद गोवा हो गया, गुजरात में आपको 239 पोस्टें जो है रहेंगी। हरियाणा में जो है आपकी काफ़ी अच्छी पोस्टें हैं, 174 जो है आपको वैकेंसी देखने को मिलेंगी। हिमाचल प्रदेश में जो है 81 पोस्टें हैं। महाराष्ट्र में जो है आपकी 527 पोस्टें रहेंगी और मणिपुर में देख सकते हैं, मेघालय में देख सकते हैं। तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग जो नियरेस्ट आपका पड़ेगा तो वहाँ आप लोग अपने हिसाब से जो है प्रेफरेंस के तौर पर डाल सकते हैं, ठीक है। तो पंजाब में जैसे अगर हम देखें तो 321 पोस्टें रहेंगी, तो सभी अलग अलग बैंकों के लिए ये रहेंगी, तो टोटल आपकी 321 है। राजस्थान में 169 है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में काफ़ी अच्छी पोस्टें रहेंगी, तो इसमें अगर हम देखें जिसमें कि इंडियन बैंक में 19 पोस्टें हैं और आपका सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में 229 पोस्ट हैं, एक दो सौ उनतीस पोस्ट हैं। पंजाब नेशनल बैंक में 400 पोस्ट आपको देखने को मिलेंगी और अगर हम टोटल बात करें तो इसमें आपकी 600 से ज़्यादा पोस्टें रहेंगी, ठीक है। 674 वैकेंसी आपको पूरे यूपी में देखने को मिलेंगी, जितने भी आपके पीएसयू बैंक रहते हैं उनमें। अब बात करते हैं उत्तराखंड में, तो उत्तराखंड में भी देखिए वैकेंसी आई है, लेकिन थोड़ा कम वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी। पंजाब नेशनल बैंक में आपको 15 वैकेंसी देखने को मिलेंगी टोटल, जिसमें कि जनरल की 11 पोस्ट हैं और अलग-अलग बैंकों में सेंट्रल बैंक में जो है 9 पोस्टें हैं, बैंक ऑफ इंडिया में 2 पोस्ट हैं। तो टोटल मिला के अगर हम बात करें तो 26 पोस्टें आपकी उत्तराखंड के लिए आई हैं, ठीक है। मतलब उत्तराखंड में आप लोग जॉब कर सकते हैं, आप चाहें तो यूपी में भी जा सकते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ आप उत्तराखंड के लिए अप्लाई करें, आप चाहें तो यूपी के लिए भी जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो यूपी में आपकी कितनी पोस्ट हैं, 600 से अबव पोस्ट आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो अलग-अलग स्टेट का ये क्राइटेरिया रहेगा। तो पूरा हमने डिस्कस कर लिया कि कितनी पोस्ट कहाँ है, इसका Notification मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं एग्जामिनेशन सेंटर आपके कहाँ कहाँ रहने वाले हैं, आप देख सकते हैं। तो इसमें आपका जो है उत्तराखंड की अगर हम बात करें तो देहरादून में रहेगा आपका, हल्द्वानी में रहेगा और रुड़की में जो है आपको एग्ज़ाम सेंटर देखने को मिलेगा। यूपी में आगरा, बरेली, झांसी, कानपुर, लखनऊ, मथुरा, नोएडा, वाराणसी सभी जगह आपको जो है एग्ज़ाम सेंटर देखने को मिलेगा। इसके बाद जो मुख्य परीक्षा होगी, मेंस जिसे हम कहेंगे, वो सिर्फ आपका देहरादून में ही कंडक्ट कराया जाएगा और जितने भी आपकी यूपी के हैं तो यहाँ कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली कि किस तरीके से रहेगा। तो पीएसयू बैंकों में जितने भी बैंक रहेंगे उनमें आपको ये वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो आप लोग अगर एलिजिबल हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएट कैंडिडेट्स प्लस आपका कंप्यूटर में सर्टिफिकेट, डिप्लोमा या फिर सब्जेक्ट आपका होना चाहिए, तभी आप लोग इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। तो इसका जो है आपको ज्वाइनिंग 2024 में अप्रैल तक देखने को मिल जाएगी। तो काफ़ी अच्छी पोस्ट है क्लर्क की, तो इसके लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि 21 जुलाई 2023 तक रहेगी, ठीक है। कोई भी अपडेट मिलता है आपको प्रोवाइड करा देंगे। अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।